अस्सलाम वालेकुम for class, welcome to your first lecture of science. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारा जो फर्स्ट टर्म का था सिक्स वीक्स का सिलेबस वो बेटा आपका कंप्लीट हो चुका था। आज हम नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे book work book page twenty eight से। वर्कबुक पेज ट्वेंटी एट पे कुछ ये टू आपके क्वेश्चन है, थिंक क्रिटिकली एंड थ्री आपके नोटबुक क्वेश्चन है जो हम सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का लेक्चर जो आपका फर्स्ट लेक्चर है इस टर्म का, वह उसमें आप सॉल्व करेंगे थिंक क्रिटिकली। ये जो फर्स्ट टू क्वेश्चंस हैं ये आप सॉल्व करेंगे। आइए फर्स्ट क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि can the body survive without any one of the parts involve in the digestive digestion of food. कि क्या डाइजेस्टिव सिस्टम का अगर कोई पार्ट मिसिंग हो या बॉडी के वो पोर्शंस जो कि डाइजेशन में टेक पार्ट करते हैं वो उनमें से कोई एक मिसिंग हो तो क्या प्रॉपरली डाइजेशन हो पाएगी फूड की? तो द आंसर इज़ नो. इसके लिए हम अपना डाइजेस्टिव सिस्टम देखते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम में कौन कौन से पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं, उसको हम रिवाइज करते हैं। तो ये आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, बुक पेज ट्वेंटी थ्री। तो ये देखिए बेटा, ये आपका माउथ से ओरल कैविटी से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट है। माउथ में हम फूड को टीथ के साथ च्यू करते हैं, उसको स्मॉल पीसेस में ब्रोक करते हैं। और यहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड्स उसमें सलाइवा रिलीज़ करते हैं, जिससे हमारी फूड जो है वो सॉफ्ट हो जाती है और हम उसको ईजीली निगल सकते हैं। उसके बाद ये फूड पाइप है जिसके ज़रिए फूड जो है वो माउथ से स्टमक में एंटर होती है। यहाँ पे स्टमक है, स्टमक के बाद फूड जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन और फिर लार्ज इंटेस्टाइन में मूव कर जाती है। और ये आपको लीवर नज़र आ रहा है डार्क ब्राउन में। और ये लीवर क्या करता है, ये बाइल रिलीज़ करता है जो कि हमारी फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प आउट करता है। तो ये तमाम जो पार्ट्स हैं, ये तमाम ऑर्गन्स जो हैं, ये मिल के डाइजेस्टिव सिस्टम बनाते हैं जो हमारी फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प आउट करते हैं। तो बेटा आप खुद देखें कि अगर इनमें से कोई एक पोर्शन जो है वो मिसिंग हो जाए, सपोज़ यहाँ से ये हम फूड पाइप को रिमूव कर दें, तो क्या हमारी फूड डाइजेस्ट हो पाएगी? क्या फूड माउथ से स्टमक में मूव कर पाएगी? नो। अगर हम यहाँ से स्टमक को रिमूव कर दें तो फूड जो है वो माउथ से कहाँ पे जाएगी? जब स्टमक नहीं होगा तब भी हमारी फूड डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी। तो इट मीन्स फूड को प्रॉपरली डाइजेस्ट करने के लिए हमारा ये जो पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम है इसको प्रॉपरली फंक्शन करना चाहिए। तो अपने क्वेश्चन के आंसर में हम क्या राइट करेंगे?
नो, यहाँ पे आप राइट करेंगे no, because each part of digestive system do their specific function. आप यहाँ पे राइट करेंगे कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम का जो हर पार्ट है, हर ऑर्गन है, वो प्रॉपरली अपना स्पेसिफिक फंक्शन जो है वो परफॉर्म करता है। यहाँ पे जो माउथ है उसका अपना फंक्शन है, ओसोफेगस, ये food pipe, stomach, small intestine, large intestine, हर जो फूड डाइजेस्टिव सिस्टम का पोर्शन है वो एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करता है और उस फंक्शन के बगैर हमारी फूड प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो सकती। इसलिए हम इस क्वेश्चन में आंसर में राइट करेंगे no, because of because each part of digestive system do their specific function, के हर जो पोर्शन है डाइजेस्टिव सिस्टम का वो स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करता है फूड को डाइजेस्ट करने के लिए, इसलिए किसी भी पार्ट के बगैर फूड प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो सकती, तमाम पार्ट्स का होना ज़रूरी है। उसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमने कुछ फूड्स राइट करने, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें आप जो फूड्स हैं वो अपनी पसंद की भी राइट कर सकते हैं। इसमें हमने राइट करना है which foods are easier to digest. ये क्वेश्चन मैंने फुल राइट नहीं किया यहाँ पे, ये आपका बुक वर्कबुक पे लिखा हुआ है। तो बेटा इस बॉक्स में आपने वो फूड नेम्स राइट करने हैं जो कि ईजी टू डाइजेस्ट हैं, जिन्हें हम इजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं, और यहाँ पे आपने उन फूड के नेम राइट करने हैं जिन्हें हमारा हमारी बॉडी इजीली डाइजेस्ट नहीं कर सकती। अब देखते हैं वो कौन कौन सी फूड्स हैं। तो ऐसी फूड्स जिन्हें हम इजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं वो होंगी rice, for example rice, bananas, eggs, chicken, sweet potatoes. इसके अलावा और भी बहुत सारी फूड्स हैं जिन्हें हम इजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुक्ड वेजिटेबल्स भी हैं जिनका पील जो है यानी छिलका जो है वो सख्त ना हो और वो उतरा हुआ हो, तो उन्हें हमारा स्टमक जो है वो इजीली डाइजेस्ट कर सकता है। इसके अलावा ये जो नेम है ये बाय चॉइस है, ये आप अपनी पसंद की यहाँ पे फूड्स भी राइट कर सकते हैं जिन्हें हमारी बॉडी इजीली डाइजेस्ट कर सकती है। यहाँ पे हम राइट करेंगे उन फूड्स के नेम जिन्हें हमारी बॉडी इजीली डाइजेस्ट नहीं कर सकती। तो ये बेटा कुछ वेजिटेबल्स हैं जिनका जो छिलका होता है वो सख्त होता है। For example some tomatoes, tomato का जो पील होता है छिलका, उसको हमारी बॉडी जो है वो डाइजेस्ट नहीं कर सकती। और इसके अलावा कुछ फर्मेंटेड फूड्स हैं जिन्हें ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर किया हुआ होता है। मीट प्रोडक्ट्स जो गोश्त और उससे बनी हुई जो चीज़ें होती हैं, grains, all types of grains जो हैं बेटा, जैसे दालें, चने वगैरह, इनको भी हमारी बॉडी डाइजेस्ट नहीं करती।
इसके अलावा और भी बहुत सारे ग्रेन्स हैं जिन्हें हमारी बॉडी प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं कर सकती। जो राइस है वो भी ग्रेन्स में शामिल है, लेकिन राइस जब बॉयल्ड हो जाते हैं तो वाइट राइस हम इजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं और बहुत सारी एनर्जी भी गेन करते हैं हम। इसके अलावा some dairy products are there जिन्हें हमारी बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर सकती। यहाँ तक आपने लर्न करना है और इसको नोटबुक पे प्रैक्टिस भी करना है। फर्स्ट लेक्चर आपका यहाँ तक कंप्लीट है और इसको आपने अच्छी तरह से लर्न करना है, राइट करना है और प्रैक्टिस करनी है। और नेक्स्ट लेक्चर से पहले अपना जो प्रीवियस लेक्चर, ये फर्स्ट लेक्चर जो है उसको अच्छी तरह से आपने सीख लेना है। Thank you, अल्लाह हाफिज़।